जनपद फिरोजबाद में वाइरल और डेंगू के मरीजों के इलाज को लेकर फिरोजबाद मेडिकल कॉलेज पर उंगलिया उठती रही हैं कई मरीज के परिजन आरोप प्रत्यारोप करते हुए आपको मेडिकल कॉलेज के प्रांगण में दिख जाएंगे इसी के चलते मेडिकल कॉलेज की प्राचार से आज किया ये ने बात की और मेडिकल कॉलेज में मरीजों और तिमारदारों के लिए क्या क्या विवस्था हैं इन सब पर चर्चा की तो क्या कहा Medical College की प्रिंसिपल डॉक्टर संगीता अनिजा ने देखिए रिपोर्ट देखिए मरीज जरू बढ़ रहे हैं या उतने ही हैं लगबग आप कहलें थोड़ा सा पेशेंट अवेर हो गया हैं इसमें डेंगी के जादा नहीं है जिसे आज हमारे हैं 429 मरीज हैं तो करीबन 90 पेशेंट डेंगी के हैं लेकिन यह है कि पेशेंट में डाइरिया, डिसेंट्री या वामेटिंग भी चल रहा है तो पेशेंट को विश्वास हो गया है अस्पताल में तो वो तुरंत आ रहे हैं दिखाने के लिए थोड़ी गबराइट भी है उनको कि डेंगी ना हो तो इसलिए पेशेंट काफी अमाउंट में हमारे पास आ रहा है देखिए हमारे अभी तक डेंगी के 6 पेशेंट का डेथ हुआ है हमारे इस समय बेड्स 540 है देखिए एक बच्चों का प्रोटोकॉल है आज कल कर सीजन ऐसा चल रहा है कि उनको बुखार हो रहा है प्लेट लेट नॉर्मल है डेंगी है नहीं तो वह भी चाहरे हैं कि हम एड्मिट हो जाए तो पीडियाट्रिक्स का बच्चों का एक प्रोटोकॉल होता है किसमें आपको एड्मिट करना है किसमें आपको एड्मिट नहीं करना है उसमें हमारा इंटरक्ट्रक्रस लोग डिसाईट करते हैं तो उसाब से अगर हम एक वाइरल फीवर को जिसकी फ्लेट लेट 30 beim लाग है उसको और कोई तकलीफ नहीं है अगर हम उसको बिस्तर दे देंगे तो हम एक emergency serious marriage का हक ले ले तो हमें एक scientific तरीके से भी काम करना चाहिए ठीक है इस मामारी में जो भी बिमारी फैली हुई है इसमें हमने थोड़े से rules relax कियेंगे थोड़ा सा उसमें delay कर दिया है बड़ एक limit के बाद नहीं कर से देखिए इसमें उनका आते ही उनका doctors आप सामने देख रहे हैं counter लगा हुआ है तुरंट एटेंड किया जा रहा है serious patient को तुरंट अंदर लिया जा रहा है उनका जांच हो रहा है लैब भी हमारी यहां बनी हुई है patient admit रहते हैं उनको अंदर अच्छी वेवस्ताइं है खाना पीना पॉस्टिक दिया जा रहा है अंड़ा दूद से लेकर पनीर fruits सब दिया जा रहा है मरीज और उसके एक तिमारदार का खाना free है